अस्सलाम वालेकुम dear learners, potential entrepreneurs and entrepreneurs in action. हमारी बात चल रही है intellectual property and intellectual property rights in Pakistan. हम अपनी डिस्कशन को आगे लेके जा रहे हैं और सबसे पहली जो हमारी डिस्कशन है that is about the trademark. Asad ने अपनी पहली वीडियोस में बताया हमें कि ट्रेडमार्क आपकी पहचान है और बहुत से ऐसे एंटरप्रेन्योर्स जिन्होंने ट्रेडमार्क रजिस्टर ना करने की वजह से नुकसान उठाया, उन्होंने ये जुमले कहे कि शायद बिज़नेस करने से भी कहीं ज़्यादा ज़रूरी ये था कि पहले हम अपने ट्रेडमार्क, अपनी पहचान को रजिस्टर करवाते हैं। ट्रेडमार्क क्या है, इसकी गवर्निंग लॉज क्या है, ट्रेडमार्क किस तरह से रजिस्टर होगा और अगर आप रजिस्टर करते हैं तो क्या फ़ायदे हैं, नहीं करते तो क्या नुकसान आता है। ये पूरी वीडियो इन्हीं एक टॉपिक के ऊपर बेस है। So without wasting any time आज चलते हैं असद की तरफ। Asad is senior lawyer. Asad, thank you very much for joining us in the studios.
ji, most welcome.
Trademark क्या है, किस तरह से डिफाइन है लॉ में?
देखिए, ट्रेडमार्क इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट की एक आप कहते हैं कि किस्म है या एक उसकी जो है वो फर्दर एक हमें लीड मिलती है कि आप ये आपकी एक मिसाल जिसे आप कहें कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जब कहा जाता है तो ये है क्या, इसकी जो है वो एक टेंजिबल थिंग है या इंटेंजिबल थिंग है। तो उसके अंदर आप ये देखते हैं कि जब आप कोई कारोबार का आगाज़ करते हैं तो उसके अंदर आप उसको एक फेस देते हैं, एक उसके साथ एक मार्का जिसे आप कहते हैं जी कि वो आप अटैच करते हैं कि लोग आपको इस नाम से या इस कलर से या इस डिज़ाइन से आपको दूर से पहचान सकें।
जैसे हमारा नाम हमारी पहचान होता है।
तो जी जी बिल्कुल, कारोबार के अंदर भी, बिज़नेस के अंदर भी एंटरप्रेन्योर्स क्योंकि बहुत ज़्यादा आइडियाज़ के साथ आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म।
आप देखिए कि जब हम देखते हैं हिस्ट्री के अंदर तो सबसे ज़्यादा हमें एंटरप्रेन्योर का कंट्रीब्यूशन नज़र आता है और उसके अंदर फिर वही बात कि जिन लोगों ने उसको प्रॉपरली या टाइमली रजिस्टर करवाया वो उसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद आपको जो है वो मिलते हैं। मिसाल के तौर पे आप कह लें कि आपका पूरा बिज़नेस जो है वो इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि उसको कोई ना चुरा सके। आप जितना ज़्यादा अपने कोई उसे कह लें कि आप पैसे की प्रोटेक्शन करते हैं, आप अपनी दूसरी कोई जायदाद की या प्लॉट की करते हैं, उससे कई ज़्यादा ही ज़रूरी है क्योंकि आपका सारा बिज़नेस इसके ऊपर डिपेंडेंट है। और ये कोर्ट के अंदर साबित करना आ, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। बाज़ औक़ात ये भी हुआ कि आ, कुछ इस तरह के केस मिले कि जिसके अंदर दोनों पार्टीज़ रजिस्ट्रेशन के लिए नहीं गई, लेकिन हुआ ये कि जो पार्टी की मेहनत नहीं थी, जिसका वो बेबी नहीं था, उसने उसको बड़े एक कह लें कि बुरे अंदाज से इस्तेमाल किया क्योंकि उसको कदर नहीं थी कि उसने मार्केट के अंदर उस प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है उसको मेंटेन रखना है, बस वो पैसे कमा रहे थे। उसके बाद जिनका वो बेबी था वो केयरफुल थे कि जिसकी हम एक मार्केट के अंदर क्योंकि बेचने जा रहे हैं तो ये क्यों उसकी उस तरह से फीडबैक नहीं मिल रही या कंप्लेंट्स आ रही हैं। तो वो पता ये चला कि वो इतना ज़्यादा ज़रूरी था कि वो अगर प्रोटेक्ट करवाते।
जब आप प्रोटेक्ट करवाते हैं तो उसके अंदर आपको कुछ राइट्स अवेलेबल होते हैं। आप जो पार्टी वायलेट कर रही है उसके खिलाफ आप एफ आई आर कटवा सकते हैं, <clears throat> उसके खिलाफ एक रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर आ सकता है कोर्ट से, उसके खिलाफ उसने कोई पैसे कमाए हैं तो रेंडिशन ऑफ अकाउंट का दावा हो सकता है कि आज तक इन्होंने दो साल के अंदर इतने पैसे मेरी प्रोडक्ट को इस्तेमाल करते हुए उसको बना के बेचे हैं, इतना प्रॉफिट उन्होंने कमाया है, तो मुझे उससे रिकवर रिकवरी दी जाए। और सबसे बड़ी बात कि आप अपनी क्वालिटी को मेंटेन रख सकते हैं, तो बहुत ज़रूरी है। जैसे पहले मैंने तज़किरा किया, शायद उस आइडिया से, उस कारोबार से भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप देखिए कारोबार आपने इस्टेब्लिश कर लिया, लेकिन उसकी जो एक तसलसल या सर्वाइवल है वो डिपेंड करता है ट्रेडमार्क के ऊपर, तो इसका फ़ायदा बहुत ज़्यादा है। बाकी जो इसके अंदर प्रोसीजर्स हैं या जो उसके अंदर आप कह लें कि उसके अंदर दिक्कत या दुश्वारी है, उसको भी बहुत ज़्यादा सहल किया है आपकी टेक्नोलॉजी ने। <clears throat> अगर आप विलिंग हैं, अगर आप करवाना चाह रहे हैं तो आप एक सब्र आजमा काम ज़रूर है, लेकिन इसके फ़वाइद फिर उसी तरह से हमें मिलते हैं।
गवर्निंग लॉज के बारे में पूछा था।
जी, गवर्निंग लॉज, गवर्निंग लॉज का नूरीन इसके अंदर जैसे पहले भी तज़किरा हो चुका है कि तीन चीज़ें जो हैं वो आपकी आती हैं, लेकिन स्पेसिफिकली क्योंकि हम ट्रेडमार्क की बात कर रहे हैं तो उसके अंदर आपका ट्रेडमार्क ऑर्डिनेंस दो हज़ार एक हमें नज़र आता है, उसके नीचे रूल्स नज़र आते हैं। और इसके अलावा भी जब आप इसकी वायलेशन की बात करते हैं तो तब हमें सिविल प्रोसीजर कोड का भी अमल दखल नज़र आता है और पाकिस्तान पीनल कोड का भी नज़र आता है, क्योंकि इसके अंदर सज़ा भी हो सकती है, एफ आई आर भी कट सकती है। ना सिर्फ आप सिविल कोर्ट में जाते हैं बल्कि उसको पीनल ऑफेंस बनाया गया, और ये पाकिस्तान में सिर्फ नहीं इंटरनेशनली इसको बनाया गया है ताकि लोगों को एक डेटरेंस का एलिमेंट हो। ये नहीं है कि उनको पता चले कि अगर हम इसकी वायलेशन करते हैं और एक करोड़ रुपया आपने कमा लिया तो पचास हज़ार रुपया, पचास लाख रुपया फ़ाइन हो गया, आपको फिर भी प्रॉफिट है। उसको पीनलाइज जब आप करते हैं, आप उसको ताज़ीरात पाकिस्तान का हिस्सा बनाते हैं, तो it means कि इसके अंदर इतनी ज़्यादा ज़रूरत है कि गवर्नमेंट ने और इंटरनेशनली भी इसको एक ऑफेंस आपने कंसीडर करवाया है, ऑफेंस डिक्लेयर करवाया है। तो
बिल्कुल, एक तरह की ये एक आप समझेंगे एक तरह की चोरी ही है ना, किसी और ने मेहनत की और एक पूरा नाम अपना इस्टेब्लिश किया और उस नाम के साथ ज़ाहिर बात है आपकी क्वालिटी और आपके कस्टमर क्लाइंट्स वगैरह सब जुड़े हुए होते हैं।
जी
Somebody else is trying to you know steal the idea. अच्छा असद, मुझे प्रोसीजर समझाइएगा, अगर मैं बीइंग एन एंटरप्रेन्योर अपना एक जिसे कहते हैं एक ट्रेडमार्क मैंने डिज़ाइन करवाया है और अब मैं ये चाहती हूँ कि मैं इसको जाके आईपीओ के साथ जाके रजिस्टर करवाऊँ, तो प्रोसीजर क्या होगा?
देखिए, सबसे पहले तो आप ये जान लें अगर आप खुद करती हैं या करवाती हैं। अगर कोई बंदा आपकी एम्प्लॉयमेंट में है, वो आपके लिए कर रहे हैं, तो actually ownership belongs to you, not to the person who is actually working on your behalf, क्योंकि आपने उसकी मेहनत के पैसे उसको अदा कर दिए, अब ओनरशिप आपकी है। अब अगला उसका हिस्सा ये है कि उसको आप आ, किस तरीके से जो है वो रजिस्टर करवा सकते हैं। तो सबसे पहले तो अवेलेबिलिटी ऑफ नेम या ट्रेडमार्क की आप एप्लीकेशन फाइल करते हैं टू the I P O.
जो आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन है, वो उसका आपको रिप्लाई देते हैं <clears throat> कि जी ये जो नाम आपने सेलेक्ट किया है या ट्रेडमार्क जो आपने सेलेक्ट किया है ये किस तरह से डिस्टिंग्विशेबल है दूसरे ट्रेडमार्क से, और वो उस रिप्लाई के अंदर आपको जो मिलते जुलते ट्रेडमार्क हैं उनकी तफसील भी बता देते हैं कि ये ये आप इन इनसे आपके मिलते हैं, तो आप काइंडली इसको या तो बेहतर कर लें या फिर आप कहते हैं जी कि मैं यही ट्रेडमार्क रजिस्टर करवाना चाहती हूँ या करवाना चाहता हूँ, तो आप देखें कि आपने जो फीचर्स दूसरे ट्रेडमार्क के बताए हैं ये उससे किस तरह से मुख्तलिफ है। ये वो चीज़ें हैं जो प्रैक्टिस में हम रोज़मर्रा की बुनियाद पे दे, देखते हैं। ये पहला स्टेप कंप्लीट होने के बाद आप उसके बाद दूसरा जो स्टेप है वो ये है कि आप अगर वो एक्सेप्ट कर लेते हैं आपकी एप्लीकेशन को और अवेलेबिलिटी हो जाती है, तो उसके बाद दूसरा मरहला आता है कि वो अपने एक उनके जो न्यूज़पेपर ऐड है या आप उसे गैजेट कह लें, वो उनका हर मंथ के अंदर शाया होता है आईपीओ, और उसकी जो है वो ऑनलाइन आपको एक्सेस भी अवेलेबल होती है कि आप उसको कोई ऑब्जेक्शन उस पर कोई करना चाहे या ना करना चाहे। लेकिन अगर ऑब्जेक्शन नहीं आती तो उसके बाद जो है वो आपको कहते हैं जी अब आप थोड़ा सा वेट करें, तकरीबन एक साल उसमें लग जाता है, वो आपको रिप्लाई नहीं करते हैं। आ, दूसरा इसके अंदर प्रैक्टिकल पॉइंट ये है कि आप ट्रेडमार्क जो भी सिलेक्ट करते हैं आप उसके आठ सैंपल जो है वो प्रोवाइड करती है टू आईपीओ, आठ उसके एक ही तरह के सैंपल और मेजरमेंट होती है। और अगर आप इसको मज़ीद अगर आपकी ऑडियंस या स्टूडेंट जानना चाहें तो इनकी वेबसाइट के ऊपर ट्यूटोरियल भी मौजूद हैं और काफ़ी ज़्यादा उसके अंदर जो है वो डिटेल मौजूद है। अगर स्पेसिफिकली, क्योंकि हम इस वीडियो के अंदर सारी चीज़ें कवर नहीं कर सकते, लेकिन मैं फिर इसमें लीड दे रहा हूँ कि अगर आपका कोई भी स्टूडेंट या आपकी ऑडियंस कोई भी वहाँ पे जाके अप्रोच करना चाहे तो वो कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, ये वीडियो शॉर्ट है, बिल्कुल
लेकिन बुनियादी जो बात है वो ये है कि आपको आठ सैंपल देना होते हैं, एप्लीकेशन देना होती है और आपको एक स्पेसिफिक अमाउंट जो है वो फ़ीस की मद में अदा करना होती है। रिसेंटली उसकी छः हज़ार रुपया थी, लेकिन वक्त के साथ साथ ये बढ़ती जाती है, कम तो नहीं होती लेकिन बढ़ती जाती।
बढ़ती चली जाती है,
तो वो जब आप दे जाते हैं और आपकी कोई ऑब्जेक्शन नहीं आई तो आपका फिर ट्रेडमार्क आपको उसका सर्टिफिकेट मिल जाता है। इसकी ड्यूरेशन जो है वो दस साल की होती है, दस साल के बाद आपको रिन्यू करवाना पड़ता है। एक दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको इसको इस्तेमाल करते रहना। मिसाल के तौर पे आपने रजिस्टर करवा के उसको इस्तेमाल नहीं किया, मैं अगर एज ए एडवोकेट कोई सर्विसेज देता हूँ, मेरा कोई लोगो है या कोई ट्रेडमार्क है, तो मुझे बताना पड़ेगा कि मैंने इसको रजिस्ट्रेशन के बाद आ, इस साल के अंदर फ़लाँ मंथ के अंदर इसको इस्तेमाल किया, मैंने आपको या आपको सर्विसेज दी, तो यानी मैंने इस ट्रेडमार्क ये कारोबार जारी रखा।
यानी कारोबार जारी रखा।
अगर आप उसको इस्तेमाल नहीं करते तो फिर उसके ऊपर ऑब्जेक्शन एक आ सकती है कि वो उसको बिफोर द टाइम जो है वो कैंसलेशन की तरफ लेके जा सकते।
तो प्रोसीजर का जो आ, उसका रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसीजर है उसके अंदर आप जब आ, एक तो ये सूरत हाल है कि ऑब्जेक्शन कोई नहीं आई, कोई दूसरी पार्टी ने आके आप, आपको ऑब्जेक्ट नहीं किया और आपका अगर आ, उसके अंदर आ गया है, गैजेट के अंदर नाम आ गया है, तो फिर दो माह के बाद साठ दिन का पीरियड उन्होंने दिया होता है कि आप साठ दिन के अंदर अंदर ऑब्जेक्शन करें। अगर आपने नहीं की तो then you are the owner of the trademark. लेकिन दूसरी सूरत हाल ये है जिसका काफ़ी हमें सामना करना पड़ता है, वो ये है कि बाज़ औक़ात ऑब्जेक्शन आ जाती।
ठीक हो गया। ऑब्जेक्शन के हवाले से रिजवान के कुछ सवालात थे जो करना चाह रहे थे।
जी
मतलब आप ये बताइए कि जो अवेलेबिलिटी ऑफ नेम सिंबल जो है, ये वाला स्टेज जो है कितनी दिनों में, कितनी देर में मुकम्मल हो जाती है?
देखिए, इसके अंदर वो हमें एक्टिव नज़र आती है ऑर्गेनाइजेशन जो है विद इन अ मंथ और सो आपको इसका रिप्लाई आ जाता है कि आपकी जो आपने ट्रेडमार्क सेलेक्ट किया है या जिसकी आपने डायमेंशंस दे रहे हैं, कलर, नेम, डिज़ाइन, तो वो उसकी ये सिमिलैरिटी है जो दूसरे ट्रेडमार्क ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं।
यानी ये हमें तकरीबन विद अ मंथ हमें आ जाता है, ये इतना लंबा प्रोसेस नहीं है।
विद इन अ मंथ आपको विद इन विद इन अ मंथ नहीं है।
दूसरी स्टेज अब यह है कि जब आपको क्लियरेंस मिल गई है, यहाँ पर अवेलेबिलिटी है, तो अब आप उसको फाइल करते हैं कि आपको दे दिया जाए, तो वो आपने कहा कि गज़ट में पब्लिश हो जाता है। गज़ट में आपकी एप्लीकेशन से लेकर गज़ट में उसकी पब्लिकेशन में कितना वक्त लग जाता है?
देखिए, वो टाइम कोई तकरीबन जो है वो अगर आपका अवेलेबल है नेम और उसके अंदर कोई आपकी बाकी सारी रिक्वायरमेंट पूरी है, कुछ फ़ीस भी अदा करनी है, कुछ बाज़ औक़ात पेपर्स के ऊपर भी ऑब्जेक्शन आ जाती है कि आपके आईडी कार्ड्स प्रॉपर नहीं है, आपने जो डिज़ाइन दिया है उसकी कॉपीज़ कम है, तो इस तरह की अगर कोई चीज़ नहीं है तो फिर तकरीबन साठ दिन के अंदर वो आपको पब्लिश कर देते हैं।
पब्लिश कर देते हैं।
लेकिन दिस इज़ नॉट मैंडेटरी और लीगली ये रिक्वायर्ड नहीं है, बैकलॉग पे भी डिपेंड करता है। बाज़ औक़ात हमें कुछ केसेस के अंदर जल्दी भी रिस्पॉन्स आया है। जी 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 साठ दिन तकरीबन।
जनरली ये आप कह रहे हैं कि साठ दिन या उससे ज़्यादा भी लग जाते हैं। अच्छा, अब ये है कि गज़ट में पब्लिश हो गया, अपोजिशन आ गई है।
जी,
अब पहले तो दो चीज़ें हमें समझाएं। एक ये कि जब हमारी जो ट्रेड ने ट्रेडमार्क है उस पर अपोजिशन आए तो उसका क्या तरीक़ाकार होता है, फिर हमें क्या रिस्पॉन्ड करना होता है। नंबर दो ये कि हम गज़ट देखते हैं और हमें लगता है कि कोई हमारे जैसा नाम लेकर आ गया ये हमारा, तो हमने अपोज़ करना है। अपोजिशन आए तो रिस्पॉन्ड कैसे करेंगे, और अगर ख़ुद अपोज़ करना है तो उसका क्या प्रोसेस होगा?
एक ही गो में ये दोनों चीज़ों का जो है जवाब दिया जा सकता है। एक साइड पे अगर आप समझें कि आप एप्लीकेंट हैं, आपने फ़ाइल किया है कोई ट्रेडमार्क, तो जैसे ही आप फाइल करते हैं दूसरी साइड से आपको नोटिस ऑफ ओपोजिशन आता है और उस नोटिस को आपने फिर स्टेटमेंट आपने देनी है, वो आपने साठ दिन के अंदर देनी है, आप एप्लीकेंट हैं।
आपको जो अपोजिशन आई आपने उसका जवाब देना है, रिप्लाई देना है कि जी आप जो बात कह रहे हैं ये इस तरह से नहीं है, हमारा इस तरह से मुख्तलिफ है, या हमारे पास एविडेंस है, आप तो इसके ओनर नहीं हैं। जब आपने वो रिप्लाई कर दिया तो उसके बाद फिर वो रिजॉइंडर दूसरी पार्टी जो ओपोनेंट है वो देंगे, उसके अंदर भी साठ दिन का टाइम है। इसके अंदर जो आपका ट्रेडमार्क रूल्स हैं उसके फॉर्म्स भी अवेलेबल हैं कि कौन कौन से फॉर्म के ऊपर आपने देना है, ताकि मामला ऑलरेडी जो सेटल्ड हो, आपकी लैंग्वेज क्लियर हो और वही जो वो ऑर्गेनाइजेशन है उनको भी ये समझने में आसानी हो आप आप <clears throat> एतराज़ है क्या।
कि एतराज़ बेसिक बुनियादी तौर पे एतराज़ है क्या,
और उसके अंदर जब आप नंबर लिखते हैं, मिसाल के तौर पे आपने अगर नोटिस ऑफ अपोजिशन भेजना है तो उसका वो फॉर्म नंबर फिफ्टी है। अगर आपने अथॉरिटी किसको दे रहे हैं कि मेरे बिहाफ पे कोई प्लीड कर सके मामलात को, वो फोर्टी एट है। तो इस तरह से मुख्तलिफ आपको फॉर्म्स के नंबरिंग भी मिलती है। तो पहला तो स्टेप ये है कि जब आप गैजेट में आया तो नोटिस ऑफ अपोजिशन आता है, दूसरी साइड से आप उसका रिप्लाई करते हैं। रिप्लाई करने के बाद जो दूसरी पार्टी है वो उसका फिर कंसाइज स्टेटमेंट देती है या रिजॉइंडर आप जिसे कह सकते हैं। रिजॉइंडर का फिर रिप्लाई मिलता है आप एज ए एप्लीकेंट फिर, क्योंकि देखें लॉ की मंशा ये है कि वो चीज़ों को स्ट्रीमलाइन कर सके, कि ये ना रहे कि जी इसके अंदर स्पेसिफिकली आपको ऑब्जेक्शन क्या है, कलर पे है, डिज़ाइन पे है, या आपको स्पेलिंग के ऊपर है, या आप समझते हैं कि जी ये फ़ॉन्ट पे है, या आप पहले इस्तेमाल करते रहे हैं, आप आ नहीं सके, आपको ऑब्जेक्शन है किस नेचर का।
फॉन्ट के स्टाइल के ऊपर है, बाज़ स्टाइल के स्टाइल होता है,
क्योंकि देखें लॉ आपको यहाँ पे भी प्रोटेक्ट कर रहा है कि अगर आप पहले चले गए हैं तो ये बिल्ली चूहे का खेल नहीं है। अगर मैं ये इस्टेब्लिश कर देता हूँ कि even though I didn't come before this authority in time but I was using this this trademark much before in time, मैं आपसे पहले का इस्तेमाल कर रहा हूँ, मेरे पास उसके बिल्स के जो हैं वो एविडेंस हैं, मेरा जो बैंक अकाउंट है वो इस नाम से खुला हुआ है, मेरे जो कस्टमर हैं या मेरे जो क्लाइंट हैं वो एज ए विटनेस मैं पेश कर
कॉपीज़ हैं,
या मेरी एडवर्टीज़मेंट्स हैं उस नाम से, वो एज सबूत आ सकती हैं।
सकता हूँ। जी जी मैंने अगर रजिस्टर नहीं कराया तो मैंने इसके ऊपर कोई वीलॉग बनाया था जिसके अंदर मैं इस ट्रेडमार्क का तज़किरा कर रहा हूँ, उसकी प्रेजेंटेशन दे रहा हूँ, तो evidence may be of any kind. तो ऑब्जेक्शन जो है वो आ, ये चार स्टेप जब आप कर लेते हैं तो उसके बाद आपको कहा जाता है जी कि आप strictly evidence in the line of your stance या अपने मौक़िफ़ के बारे में पेश करें, उसका भी रिप्लाई दूसरी पार्टी को देने की इजाज़त होती है। फिर उसके बाद देखा जाता है कि क्या इतना मटेरियल आ गया है कि इसके ऊपर कोई डिसीजन जो है वो दे दिया जाए या फिर पार्टी को सुनने की ज़रूरत है। अगर सुनने की ज़रूरत हो तो हम एज ए Lawyer जो है समझते हैं कि कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करने के काबिल हैं जो बताए बगैर शायद काबिल फ़हम ना हो सके, तो हम चाहते हैं कि इसमें राइट ऑफ हेयरिंग मिला जाए, तो वो राइट ऑफ हेयरिंग भी आप ले सकते हैं और वो आप उसके अंदर जाके रजिस्ट्रार को या उनके जो एडिशनल रजिस्ट्रार होते हैं उनको आप बता सकते हैं कि इसके अंदर ये डॉक्यूमेंट है या ये एविडेंस है।
हम्म।
इसके अंदर एक सहूलत आपको ये भी है कि आप अगर चाहते हैं कि कराची के अंदर ये पेंडिंग है और ये लाहौर के अंदर सुना जाए, क्योंकि आपकी पार्टी जो है वो भी लाहौर की है और आप भी लाहौर के हैं और आप चाहते हैं कि आपके क्लाइंट के ऊपर एडिशनल कॉस्ट ना पड़े, तो वो आप एक एप्लीकेशन फ़ाइल कर देते हैं और वो नॉर्मली एक्सेप्ट हो जाती है। अब जिस भी सिटी के अंदर हैं, मेजर सिटी के अंदर, क्योंकि उसके अंदर जो है वो ज़िली जो है ब्रांचेज़ मौजूद हैं, तो वो आपको अलाउ कर देते हैं। तो ये प्रोसीजर सारा गुजरने के बाद अगर आप एप्लीकेंट के तौर पे हैं या आप जो है वो ओपोनेंट के तौर पे हैं, तो दोनों सूरतों के अंदर आपको इन स्टेप से गुजरना पड़ेगा। अगर आपका दिया हुआ सिनेरियो देखा जाए जिसके अंदर ऑपोजिशन आ गई, तो अगर आप इसको अपोज करना चाह रहे हैं तो जाहिर है आपने आपने ये प्रोसीजर करना है।
भी यही प्रोसेस होगा। सर दुरुस्त दुरुस्त।
अच्छा सर, एक अहम सवाल, मिसाल के तौर पे ऑपोजिशन जो है ना, यहाँ तो ये है कि मैंने अपना ट्रेडमार्क की एप्लीकेशन दी रजिस्ट्रेशन की और कोई और मेरा कंपैरेटिव जो है उसने आके मुझ पर कोई ऑब्जेक्शन लगा दिया है। अगर तो इवन जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसके पास जाके मैं रजिस्ट्रेशन करवा रही हूँ कि वहाँ का रजिस्ट्रार वो ही कोई ऑपोजिशन मुझ पर लगा दे और मैं उससे सहमत नहीं हूँ, लाइक मैं उनकी बात से आ, उन्होंने मुझे वो ट्रेडमार्क जो है वो रजिस्टर करने नहीं दिया, तो क्या मैं उनके ख़िलाफ़ किसी और बॉडी के पास जा सकती हूँ, किसी और कोर्ट के पास जा सकती हूँ?
देखिए, दो इसके पहलू हैं आपके सवाल के। एक तो ये है कि जब भी उन्होंने आपको जांच पड़ताल करनी है आपके डॉक्यूमेंट की, तो वो आपकी ऑपोजिशन ही है एक तरह से।
ठीक हो गया।
दूसरी पार्टी नहीं आई तो वो आपकी जांच पड़ताल करें और आपने उसको एक्सप्लेन उनको एक्सप्लेन करना है कि यहाँ पे आप जो बात कह रहे हैं इस तरह से ठीक है या इस तरह से गलत है। तो दूसरा जो इसके अंदर पहलू है कि वो ये है कि ये अगर आपको वो फाइनल अपना एक वर्डिक्ट दे देते हैं तो वो उसके अंदर आप उसको बिल्कुल चैलेंज कर सकते हैं और आप हाई कोर्ट के अंदर उसको फाइल कर सकते हैं। अब हाई कोर्ट पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ जगहों पर सिचुएटेड है, तो आप इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के अंदर अगर ट्रेडमार्क की बात की जाए तो उसके अंदर आप मोस्टली कराची जो सिंध हाई कोर्ट है उसके अंदर आप फाइल करते हैं। लेकिन अगर आपने एप्लीकेशन दे के अपनी फ़ाइल को लाहौर के अंदर या पेशावर के अंदर या major city of the country उधर आपने फ़ाइल किया है तो आप फिर उधर भी जा सकते हैं। तो वो आ, लेकिन आपका जो सवाल है कि उसको आगे अपील की जा सकती है, बिल्कुल अपील की जा सकती है, हाई कोर्ट में की जा सकती है। और हाई कोर्ट भी अगर आपके जो है वो मौक़िफ़ से आपसे वो सहमत ना हो या आपकी बात ना मानी जाए तो देन ऑफ कोर्स आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते
मेरा एक आखिरी सवाल है, जो इंटेलेक्चुअल Property Rights को रेगुलेट करने वाले जितने भी लॉज हैं, ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर हैं या पाकिस्तान के साथ साथ ये आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के अंदर भी वैसे ही इम्प्लीमेंटेड हैं?
हैं। जी अच्छा सवाल है आपका। देखिए, जो आज़ाद कश्मीर के अंदर हैं, अगर उनके अंदर कोई उनकी अपनी एक बॉडी है, अपना एक कोर्ट है, लेकिन वो कई मामलात के अंदर आपकी चीज़ों को जो है वो उसी तरह से एज इट इज़ लेते हैं। अगर वहाँ पे कोई लॉ मौजूद नहीं है तब उस तब उस सूरत के अंदर पाकिस्तानी लॉ को वो इम्प्लीमेंट करते हैं। तो जैसे हम कई मामलात के अंदर देखते हैं कि जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त कई लॉज, कई एरियाज़ के अंदर लॉज मौजूद नहीं थे, लेकिन देखा गया कि पहले कौन से लॉज जा रहे हैं उनके स्पिरिट को फॉलो करते हुए, क्योंकि आपने केसेस को तो निपटाना है, राइट्स को तो डिसाइड करने हैं लोगों के, तो उस सूरत के अंदर आप जो ऑलरेडी लॉज थे उनको इम्प्लीमेंट कर लेते। यही सूरत हाल वहाँ पे है। उधर जो है वो लॉज उस तरह से अभी इस्टेब्लिश नहीं हुए, लेकिन आपकी प्रोडक्ट जाके वहाँ पे बिकती हैं, आपके जो है वो सर्विसेज वहाँ पे जाती हैं। तो मिसाल के तौर पे मैंने कोई अपनी वीडियो बनाई है या आपने अपनी कोई वीडियो बनाई है, उसके अंदर लोगोज़ मौजूद हैं या उसका कोई कोई इस तरह की इंटेलेक्चुअल जो प्रॉपर्टी है उसके मुतल्लिक कोई चोरी होती है, तो वो पाकिस्तानी लॉज को ही इम्प्लीमेंट करेंगे।
मैंने सवाल इसलिए भी पूछा है कि चूँकि पाकिस्तान के में पांच हाई कोर्ट्स काम कर रही हैं इस्लामाबाद को मिलाकर, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की हाई कोर्ट भी अलग है और उनकी सुप्रीम कोर्ट भी अलग है, तो वो आपने चूँकि मैटर इसलिए इनके नौरीन के सवाल पर कि अगर हमें चूँकि इसका दर्जा सिविल कोर्ट के बराबर होता है ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन या रजिस्ट्री जो है, तो वो मैं कह रहा था कि इसको आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट में भी ले जाया जा सकता है अगर मैटर उस टेरिटरी की तरफ जाता है तो।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। देखिए उसके अंदर दो तीन चीज़ें हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप रजिस्ट्रेशन के पहलू से देखें तो वो एक अलग बात है, लेकिन अगर आप वायलेशन के स्टेप से देखें कि मैंने यहाँ पे कोई ब्रांड स्टैब्लिश किया है और उसकी आज़ाद कश्मीर के अंदर वायलेशन हो रही, तो सवाल ये आपका जैसे है कि जी क्या वहाँ पे मेरे राइट्स नहीं होंगे, वहाँ पे क्या मैं उसको अलाउ करूँगा जी ठीक है आप वहाँ पे इस्तेमाल कर लें। इस तरह तो उस एरिया के लोग सिर्फ बैठ के ये इंतज़ार करेंगे, या इवन पाकिस्तान के अंदर भी ये इंतज़ार किया जाएगा कि कोई स्टैब्लिश ब्रांड को आप पकड़ें और उसकी आप यहाँ पे ब्रांच खोलें और आप उसको वायलेट करना शुरू कर दें। तो इम्प्लीमेंटेशन बिल्कुल वहाँ पे होगी और इसी लॉ के मुताबिक होगी।
अच्छा, thank you very much, because ये एक इंतहाई अहम टॉपिक था जिसमें हमने ट्रेडमार्क, ट्रेडमार्क की रजिस्ट्रेशन, अगर आप रजिस्ट्रेशन के दरमियान में अगर आपको अपोजिशन आती है फ्रॉम द कंपेटिटर्स या फिर आपकी रजिस्ट्रेशन पे कोई ऑब्जेक्शन आ जाता है, उसको हम कैसे दूर करेंगे और किस तरह से तमाम बाकी सूबों से अगर आप अपनी एप्लीकेशन को रोटेट करके अपने स्टेशन पे लाना चाह रहे हैं तो वो कैसे लेकर आ सकते हैं। थैंक यू वेरी मच कि आपने हमारे इन तमाम अहम सवालों का जवाब दिया। कुछ और भी अहम सवाल हैं वो हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में करते हैं।